दोस्तो आज का ये जो वीडियो है ना ये इस परटिकलर टॉपिक पे लास्ट वीडियो है ठीक है? Once and for all, finally मैं आपको समझा देना चाहता हूँ अब लास्ट क्यों कह रहा हूँ मैं आपको ये भी बताता हूँ आज से पहले भी मैं इस परटिकलर टॉपिक पे SSD की जो लाइफ है खराब तो नहीं हो जाएगी, कितनी चलेगी इसको लेके आप लोग, users, थोड़े confused होते हैं, थोड़े worried होते हैं तो मैंने इस पे दो तिन वीडियो पहले बनाई भी है और उसमें से एक अद वीडियो तो YouTube ने शायद community guideline का हवाला देते हुए delete भी कर दिया है तो मैं आपको इस वीडियो में finally समझा देना चाहता हूँ कि ये जो चीज है ना, SSD की life, उसकी जो warranty period है जो total terabyte right मिलता है, meantime between failure होता है उस पे आपको कोई भी tension लेनी की ज़रूरत नहीं है ठीक है, मैं किजी SSD company का owner नहीं हूँ लेकिन फिर भी इतने सालों के मेरे experience है और SSD को use करने का experience है आपको ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि आपकी SSD कभी भी खराब नहीं होगी और जो total terabyte right का आकड़ा है वहाँ तक आप उसे कभी नहीं ले जा पाओगे until and unless कि आप उसको forcefully ले जाना चाहते ही हो तो आप उसको constantly data right करते ही हो वो भरना चाहते हो वो जो आकड़ा है जो limit है वहाँ तक ले जाना चाहते हो लेकिन हमें जितना दिया जाता है उसके बारन में आपको बताना चाहता हूँ ठीक है तो मैं अपने experience से कह रहा हूँ जैसे मैंने का कि मैं कोई company का owner नहीं हूँ लेकिन फिर भी मैं आपकी SSD भी आप किसी भी company के SSD खरीदो एक reputed brand की अगर वो SSD है तो उसकी guarantee मैं ले सकता हूँ कि वो खराब नहीं होगे क्योंकि मैंने इतना use किया है SSD को इस हिसाब से मैं कहा रहा हूँ और अभी जो screen आपको दिख रहा है न यह मेरी 850 pro samsung 850 pro 1200 GB जो 256 GB का model है उसका crystal disk info का snapshot है अब यह link दे दूँगा मैं इसका software का आप भी अपनी SSD को check कर सकते हो अब इसमें आप total जो terabyte जितना data में write कर चुका हो न वो देखो ठीक है कितना है 85 terabyte से 87 terabyte के बीच में कुछ है तो अब company इस पे claim करती है मुझे जो guarantee मिलती है वो है 1500 terabyte की आप कोई भी आज किसी भी company के SSD चाहे वो सेटा हो चाहे M.2 हो अगर आप 2500 terabyte का आप total terabyte return मिलता है याने कि इतना data write करोगे उसके बाद वो SSD read only mode में चली जाएगी ठीक है बहुत सारे लोगों को यह लगता है कि यह TBW भर जाएगा उसके पाद खराब हो जाएगी नहीं उस cell को आप write नहीं कर सकते वो read only mode में रहेगी मतलब data read कर सकते हो तो जो data already available है वो तो आप read कर सकते हो मतलब ऐसा नहीं data loss हो जाएगा ठीक है तो जो data available है वो read कर सकते हो लेकिन नया data उसके write नहीं कर सकते तो यह बात खास ध्यान रखने वाली है TBW का मतलब यह होता है कि इतना data write होने के बाद आप उस पर data नया data write नहीं कर सकते अब वो SSD खराब कब होगी तो यह जो सारी चीज़े है ना जो हमें बताई जाती है यह जो mean time between failure है अब पांत साल की warranty है फिर यह जो total terabyte write है वो एक estimated आंकड़ा होता है जो 1500 terabyte मिलता है तो ऐसा नहीं कि exact 1500 का मतलब last byte अपने write किया उसके बाद नहीं होगा ठीक है उसके बाद SSD खतम ऐसा नहीं है वो एक estimated होता है कई SSD उसके beyond भी चल जाती मतलब 1500 terabyte के बाद भी चल जाती है और कुछ SSD है जो उससे पहले भी खराब हो जाती है ठीक है तो यह estimated होता है उससे पहले अगर होती है तो आप साथ साल पहले लीजी 2014 में और तब से लेके उस जिस दिन लाया हूं उस दिन से लेके अभी तक यह मेरी बूट रही है अभी भी है और future में भी रहेगी ठीक है तो साथ सालों में मैंने देखो कितना डेटा उस पर राइट किया 85-87 terabyte तो पर डे अगर आप निकालो एक दिन में 82 GB data write कर सकते हो यह तो सबसे छोटे model की बात कर रहा हूं ठीक है अगर 200 GB वाला model है तो 82 GB write कर सकते हो बहुत होता 82 GB मैं तो एक heavy user हूं बहुत सारा data read and write होता है तब जाके मैं 33 कर पाया हूं ठीक है तो अगर आप 50 GB तक भी कर लेते हो 60, 70, 80 तक भी कर लेते हो वो भी 200 GB वा model है 500 GB वाला तो उसमें मिलता है 300 का 300 TB और अगर 1 TB की है तो 600 TB यह सब का बता रहा हूं में ठीक है तो अगर मानलो कि 1 TB की किसी के पास है तो एक दिन में 328 GB write कर सकता है ठीक है तब जाके 5 साल में SSD read only mode में आएगी तो 328 GB बहुत होता भाई साब 308 GB किसे कहते हैं कौन करता इत कर रहा हूं average ठीक है जो मैंने आपको 85 बताया अपना 85 TB अभी तक हुआ है साथ सालों में तो एक दिन का हो गया 33 GB तो मैं भी एक दिन में तो 80 GB राइट नहीं कर पाया उस पर जितना company मेरे को अलाव करती है तो अगर आपके पास जैसे बड़ी SSD है 500 GB की इवन 200 की भी है तो अभी बहुत सारे यूजर क्या नई SSD खरीदने जाते हैं और बहुत अच्छी बात है अगर रिसर्च करते उसके बारे में यह सारे स्पेसिफिकेशन पढ़ते हो उसके बारे में इंटरनेट पे खंगालते हो लेकिन इसको देखके ना जो एक क्वेस्चन आ रहे हैं वो किस हैं और उससाहागा ना मतलब कि जितने साल से आपने खरीद हैं जितने सालसे यूज कर रहे हो उथ Χ 25 का 9 शाल से लम्बर आयetских वाइटा यही नि मोजह नहीं लगता कि कि यह जो इसकी लिमिट है जैसे कि 500GB में है 82GB पर दे तो आप उस पे उतना डेटा आपने राइट किया होगा मुझे नहीं लगता ऐसा होगा ठीक है और फिर भी है तो मुझे बता ना अगर कोई ऐसा बिल्कुल हैवी यूजर हो आप तो मैं जानना चाहूंगा कैसा क्या काम करते हो जिसमें एक दिन में इतना जाधा डेटा राइट होता है ठीक है किसी एक दिन पर हो सकता है मैं रोज की बात कर रहा हूँ तो अब ये वीडियो को मैं जाधा लंबा नहीं करना चाहूंगा आप अभी कोई भी SSD खरीद रहे हो एक रैपूटिट ब्रांट की उस पे 5 साल की वारंटी सब में मिलती है TLC मेमरी वाली SSD होगी DRM वाली होगी अच्छा एक कंट्रोलर लगा होगा और 2500 GB की अगर वो SSD होगी चाहे वो SATA हो M.2 हो तो उस पे 1500 TB का तो होगा ही एक दिन में 325 से 328 GB तक का डेटा राइड कर सकते हो जो की बहुत होता है मुझे नहीं लगता कि एक normal consumer market में ऐसा कोई consumer है जो normal user है वो इस पे एक दिन में इतना डेटा राइड करेगा तो आपको ये tension अब इससे इसलिए मैंने कहा था यह फाइनल वीडियो है अब इससे बिलकुल मुक्त हो जाओ ऐसा कुछ सोचो मत SSD खरीदो तो बिंदास उसको यूज करो अगर खरीदने के बाद भी हमें SSD पता यह जो invention क्यूं हुआ है जो हाड डॉय में जो जो दिक्कत ही थी ना उससे छुटका रहा अब SSD को खरीदने के बाद भी हमें सूचना पड़ेगी खराब तो नहीं हो जाएगी या कोई भी डिवाइस यूज लेने के बाद हमें उससे सूचना पड़ेगी यूज करूंगा तो आससा तो नहीं हो जा जाओगे अगर कुछ हुआ तो आपको फ्रेश पीस मिलेगा कंपरी की तरफ से पांच सालों में अगर वारंटी पिरेड में है तो ठीक ऐसा नहीं कि आपको उसको रिपैर करके दिया जाएगा बाकि तो जो इन चीजों में स्पेशली कंपिटर की जीज़े ना उसमें पॉ बिल्कुल फ्रेश पीस जो पेटी पैक पीस होता है सील पेक वो मुझे दिया था तो अब इसको इतना जादा नंबा नहीं करते देखो आठ जाडए-8 मिनिट हो गई है ठीक है बस मैं यही समझाना चाहता था इस वीडियो में यह फाइनल वीडियो इसके बाद अब मैं न उसको टोटल टेराबाइट राइट फिल नहीं कर पाया साथ साल में तो अभी मैं उसको आधि यूजिफ कर पाया हूं ठीक है डेडर्सों का मिलता है में 85 तक यूजर पाया है तो अभी पांत साल तो इस सकते अरिशा यूज्त भी सॉष्टहतर you thank you so much